नमस्कार दोस्त, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil Engineering Support. दोस्तों, आजकल के जो आधुनिक तौर तरीकों से घर बनाए जा रहे हैं उसमें स्पेस मैनेजमेंट का खासा ध्यान रखा जाता है। जैसे कि जितने भी अंदर के दीवार रहते हैं उन सभी को 5 इंच का दिया जाता है और लोगों के मन में एक कन्फ्यूजन रहता है कि हम जब tie beam करें तो 10 इंच का दीवार पे तो 10 इंच चौड़ा tie beam होता ही है। ऊंचाई की अगर बात कर लेते हैं, लेकिन 5 इंच का जो दीवार रहता है, ये देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ नज़दीक से, ये 5 इंच का दीवार है, इसके ऊपर tie beam कितने इंच का होना चाहिए मैं आपको बिल्कुल मेजरमेंट के साथ इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। इसी तरह से डेली एक वीडियो लाता हूँ, आपका एक टॉपिक मैं क्लियर करता हूँ हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड। बाहरी दीवार जो है वो 10 इंची का है और जितने भी इंटरनल वॉल्स हैं, अंदर के जो दीवार हैं वो 5 इंची के दिए हुए हैं और tie beam पे खास तौर पे मैं फोकस करने वाला हूँ। दोस्तों, बहुत से लोग tie beam और lintel में कंफ्यूज कर जाते हैं, तो मैं इतना डीप में नहीं जा रहा हूँ, लेकिन ये जो प्रोसेस है बीम से बीम को जोड़ने वाली जो बीम है इसको ही tie beam बोला जाता है। ये tie beam दिया हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पिलर है और पिलर से पिलर को जोड़ने वाले बीम को ही tie beam बोला जाता है। और lintel और tie beam में क्या डिफरेंस है, बहुत सारे डिफरेंस है, उसके लिए मैं एक आपको अलग से वीडियो बना दूंगा। दोस्तों चलिए फिलहाल हमारा जो टॉपिक है उस पे आते हैं और आपको मैं मेजरमेंट करके दिखाता हूं। उससे पहले आप घर को कुछ और जो बारीकियां हैं उसको आप समझ लें। ये देखिए मैं आपको दूसरे एंगल से दिखा रहा हूँ और चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये हमने टेप निकाला और अब मैं इसकी नापी लूँगा और आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से। ये देखिए यहाँ पर देख रहे हैं पूरे 5 इंच का ढलाई आपको दिख रहा होगा। ये जो है ये 5 इंच का ढलाई आपको दिख रहा है। और चलिए मैं आपको दूसरे एंगल से भी जो है वो नाप करके दिखाता हूँ। एक हाथ में मेरा कैमरा है, दूसरे हाथ में टेप है, तो उतना आसान नहीं होता है, फिर भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। तो इधर से 5 इंच का दीवार है, तो जाहिर सी बात है हमारा जो tie beam होगा वो भी 5 इंच का ही होगा। ये देख सकते हैं। तो अब हमारे मन में एक और कंफ्यूजन है, ये 5 इंच का है, मैंने नाप लिया था। ये देखिए ये 5 इंच आपको दिख रहा होगा, 5 इंच इसकी चौड़ाई है और 5 इंच मोटाई भी है। दोस्तों क्या ये सही है? क्या हमारे tie beam का ऊंचाई और मोटाई दोनों सेम रहना चाहिए या फिर ऊंचाई जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा रहना चाहिए? इसके लिए भी एक अलग से वीडियो बना दूंगा, आप देखते जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक एक टॉपिक मैं क्लियर करने वाला हूं। इसमें हमने जिस तरह से क्लियर किया है कि 5 इंच का अगर आपको दीवार है तो जाहिर तौर पे 5 इंच और 10 इंच दोनों ही दीवार में जो हमारा जिस तरह से दीवार जितना मोटा रहता है उतना tie beam देते हैं। और ऊंचाई की अगर बात कर लेते हैं तो दोनों की ऊंचाई जो है वो सेम ही रखनी है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए इसमें जो बाहरी दीवार है इसमें 10 इंची का दीवार दिया गया है, आप देख रहे हैं। और इसकी अगर ऊंचाई की बात किया जाए तो इसको भी 5 इंची ही ढाला गया है। चलिए मैं आपको किनारे से दिखा देता हूँ, आपको क्रॉस सेक्शनल व्यू मिल जाए, आपको पूरी तरीके से संतुष्टि हो जाए कि किस तरह से जो है वो इस घर को बनाया जा रहा है। और घर बनाने से जुड़ी हुई कोई भी जानकारी आपको चाहिए, निश्चिंत होकर के कमेंट बॉक्स में आप कमेंट भी छोड़ सकते हैं। जिस तरह से ये देखिए, ये आपको 10 इंच का दीवार दिख रहा होगा। ये देखिए दो ईंट लगे हैं, 10 इंच का ये दीवार है। और तो आपने देखा कि किस तरह से जो है वो बीम को हम लोग एक ही height पे कास्ट करते हैं, चाहे वो 5 इंच का हो या फिर किसी और डायमेंशन का हो। इससे होता ये है कि हमारे जो बॉन्ड होते हैं, जो हमारे tie beam का नाम ही इसलिए है क्योंकि वो एक से दूसरे कॉलम को tie करके रखता है, वो बांध करके रखता है, बंधन प्रोवाइड करता है। और अगर इसका ऊंचाई कम कर देंगे, मतलब कि विड्थ इसका कम कर देंगे, तो वो बात इसमें नहीं रह जाएगी, ये tie beam जो है वो खुद ही कमज़ोर हो जाएगी। तो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार। उम्मीद है आपको इस वीडियो से काफ़ी जानकारी मिली होगी। फिर मिलते हैं, धन्यवाद दोस्तों।